जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे channel ExMuslim Sahil Official पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। हाँ भाई, एम ए सिद्दीकी साहब, मोमिन है आप?
अ, जी।
अच्छा, कितने को मोमिन है?
<chuckles> हाफ क्वार्टर कुछ भी कह लीजिए, क्वार्टर कह लीजिए बस।
अच्छा, ये देखो अभी क्वार्टर मोमिन लोग भी ये मानने लगे कि वो क्वार्टर मोमिन है।
<laughs> <chuckles> साहिल भाई मैं आपको पता है मैं आपको पता है अब मेरा सुबह में जो है मॉर्निंग में लेक्चर रहता है, फिर भी मैं आपको देख ऐड करने की कोशिश करता हूँ, आपके साथ कनेक्ट हो जाऊँ।
हाँ?
3 महीने से फॉलो कर रहा हूँ और अपने बहुत से गटर छाप मुसलमानों को मैं सँभाल चुका हूँ, सुधार चुका हूँ।
हाँ। हाँ। अरे वाह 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 वाह। तो ये क्वार्टर मोमिन कब से बने हैं आप?
अब बच ये
पहले से क्वार्टर मोमिन है या रिसेंटली बने हैं?
नहीं, नहीं, ये जो इतनी ढेर सारी हिंदुस्तान में इन मुसलमानों की जो बुराइयाँ हो रही हैं, जिस तरीके की ये हरकत कर रहे हैं, इन सब की वजह से मैं बहुत ज़्यादा आहत होके फिर मेरे एक दोस्त ने बताया कि जब तुम ऐसा सोच रखते हो तो साहिल भाई से कनेक्ट हो, उनको देखो। तो मैंने 3 महीने से आपको देखना शुरू किया, तो फिर मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत कुछ समझ में आया।
हम्म। अच्छा, नमाज वमाज कभी पढ़े थे जिंदगी में?
<laughs> 2 साल हो गया।
अच्छा, दो साल पहले, लेकिन पढ़ते थे?
हाँ, हाँ, पढ़ता था।
अच्छा, ठीक है। क्या बोलना चाहेंगे? मेरे ख्याल से आप लास्ट दो तीन स्ट्रीम में भी जुड़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन आपको मौका मिला ही नहीं था। क्या बताना चाहेंगे आप?
जी सर। तो साहिल सर वैसे तो मैं मेडिकल स्टूडेंट हूँ। अ, अ, मैं सर एक सवाल आपसे ये था कि जैसे मेरे बहुत सारे फ्रेंड हैं, वो हमसे कहते हैं कि islam के अबाउट उनकी हिस्ट्री से रिलेटेड अभी भी बहुत सारे फैक्ट जो मौजूद हैं, क्या उसको देखते हुए भी islam को गलत कहते हो, क्या ये सही है?
हम्म। हम्म।
हाँ, ये चीज़ मैं जानना चाहता हूँ।
नहीं तो क्या हिस्टोरिकल फैक्ट है भाई मोहम्मद साहब का आप देखो।
जैसे जैसे
हाँ, क्या बोल रहे थे आप?
हाँ, हाँ। जैसे वो कहते हैं जैसे कि वो कहते हैं दजला फरात जो नदी है, इसमें मूसा अ, कौन थे? मूसा अलैहिस्सलाम थे, अपनी फ़ौज लेके जा रहे थे, फ़िरौन पीछा कर रहा था, फिर वो समुद्र के पानी जो है अलग हो गया, बीच में रास्ता बन गया।
हम्म।
उसका एग्ज़ाम्पल कि अभी दोनों अ, दोनों वाटर का जो कलर है, डेंसिटी है, दोनों अलग-अलग हैं।
हाँ। आप एक काम करना, अभी एक मेरे ख्याल से दो से तीन स्ट्रीम पहले ये पानी मिक्स नहीं होता, इसके ऊपर एडम साहब ने प्रॉपरली एक्सपोज किया है।
जी। हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा।
ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा।
अच्छा और और अच्छा और साहिल भाई जैसे कि मैं घर पे बता रहा था कुछ लोग को आपके बारे में।
तो कुछ लोगों ने मुझसे बात करना भी बंद कर दिया, तो मैंने बताया कि ऐसा नहीं है, वो जो 72 हूलों वाला कॉन्सेप्ट बताया था आपने।
हम्म।
और कुछ मौलानाओं को भी सुना मैंने, तो कितनी गंदी हरकतें कर रहे थे।
हम्म।
तो वो कहते हैं ऐसा कहाँ लिखा है, तू दिखा मुझे, वो मौलाना गलत होंगे।
हम्म।
वो मौलाना गलत बोलते होंगे। लेकिन ऐसा islam में नहीं लिखा है।
हम्म, तो हम तो सारे रेफरेंस दे के बताते हैं ना आपको।
हाँ, वो हाँ, हाँ।
है ना? तो आप ये क्वार्टर भी क्यों बचे हैं?
तो वो चीज़ अब बहुत सारा कन्फ्यूजन है साहिल भाई, क्या करूँ मैं?
हाँ, हाँ, तो ये कंफ्यूजन आप स्ट्रीम देख रहे हो, कंफ्यूजन दूर करो और निकलो फटाफट इसमें से, जल्दी वहां से हटो।
<laughs> जल्दी वहां से हटो भाई।
हाँ।
<laughs>
आप अपने आप को एक गंदगी के हिस्से में क्यों रखना चाहते हैं? जब आपको मालूम है कि ये गंदगी है, तो निकलो वहां से, पहली फुर्सत में निकलना चाहिए।
हाँ। फिर साहिल भाई ये क- सब कहते हैं अ, फिर साहिल भाई सब ये कहते हैं कि अच्छा तू ये मानता है कि अल्लाह ने इस पूरे संसार की रचना नहीं की, तो फिर किसने बनाया?
वैसे भी आप क्वार्टर है। आप एक मेडिकल स्टूडेंट है ना भाई?
जी, तो वो तो मैं मैं साइंस के हिसाब से जाऊंगा तो फिर कोजरवेट प- व पेरेंट रॉक, वेदरिंग, लाइकेन वहां से शुरू हो जाएगा।
हम्म।
हाँ, तो फिर कहते हैं कि किसने बनाया?
हाँ। हम्म।
कौन सा धर्म सही है?
क्या नहीं, क्या ये जानना ज़रूरी है किसने बनाया?
हाँ, बिल्कुल वो तो वही तो क- मानते हैं ना, कह रहे हैं कि मैंने मेरा बिलीव है कि अल्लाह ने बनाया है।
नहीं, नहीं। अरे भाई उसका बिलीफ है ना, मैं पूछ रहा हूँ क्या ये जान जानना ज़रूरी है किसने बनाया? उसकी कोई एक बुनियादी वजह बताए कि क्यों जानना चाहिए, किसने बनाया दुनिया को? क्या उससे आपकी ज़िंदगी में क्या फ़र्क पड़ जाएगा?
तो फिर कह रहा है कि हाँ, हाँ। वो यही कह रहा था मैं मैंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है और तो म- मतलब अल्लाह अल्लाह जी।
पहले आप समझो, सिद्दीकी साहब, पहले आप समझो। आप ये बताओ कि कोई बनाया या नहीं बनाया, इसको जान के आपका और मेरा क्या फ़ायदा या क्या नुकसान?
हुँ। हाँ, ये तो है, मुझे तो कोई फ़ायदा नहीं।
ना नुकसान है। तो यही चीज़ उसको पूछो कि भाई तेरे सवाल का मतलब क्या है?
नहीं, कोई फ़ायदा नहीं, ना कोई नुकसान है।
कुछ 5 वजह बता दे कि हमारा क्या फ़ायदा, क्या नुकसान कि हम ये जाने कि दुनिया को किसने बनाया या दुनिया को बनाने वाला है या नहीं है।
हाँ, हाँ।
आप समझ रहे हैं?
जी।
बस इतना सही है।
और और जो साहिल भाई कहते हैं कि जो सूफ़ीज़्म होते हैं, इंडियन सूफ़ीज़्म, तो उनके सारे बहुत सारे करामात, बहुत सारे मोजिज़े हैं, तो क्या कहते हैं कि वो सब भी झूठे थे, उनकी बातों पे, अक़ीदे पे यकीन करके बहुत
कोई मौजूदा बता भाई आज की तारीख में यूट्यूब में चले जाओ आपको आप ऐसे बड़े-बड़े मोजिज़े दिखेंगे कि आप हक्के-बक्के रह जाओगे कि ये बंदे ने किया कैसा?
हाँ, हाँ।
देखे हो क्या नहीं देखे हो?
हाँ, देखा हूँ, वो तो मैं बहुत सारे अ, और कहते हैं कि फिर कैसे ईमान ले आए इतने सारे लोग, फिर कैसे islam जो है नंबर नंबर 2 पे है, ये सारी चीज़ें।
कोई आप अभी देखो आज की स्ट्रीम ही वही है, उनको कहना कि 1 करोड़ 20 लाख तो ऐसे ही निकल गए और जो 2 करोड़ 40 लाख है उसमें तुम्हारे जैसे लोग हैं।
हाँ। हुँ, हुँ।
जो यकीनी तौर पे अल्लाह को नहीं मानते। तो भाई टोटल एक अ, 3 करोड़ 40 60 लाख, 3 करोड़ 60 लाख ऐसे ही निकल चुके हैं islam से।
हाँ।
तो उनको ज़रा जाके कुछ देखो।
हाँ, हाँ।
सिर्फ़ किसी की बातों में नहीं आओ।
जी।
लोग धड़ल्ले से निकल रहे हैं islam से।
और खतरा भी बहुत बना रहता है साहिल भाई। मेरे तो कुछ मुस्लिम जो दोस्त थे जितने भी थे और यहाँ तक कि रिलेटिव में बहुत सारे लोग फ़ोन करना बंद कर दिए, हाल-चाल नहीं पूछते हैं।
वो तो हुँ।
खुद का काम होता है तब भी फ़ोन नहीं करते।
अच्छा, आपने सबको बताना शुरू कर दिया है क्या?
हाँ, हाँ, मैं सबको बताना शुरू कर दिया हूँ।
अरे भाई थोड़ा ख़्याल रखो नहीं तो तुम्हारी टोपी उड़ा डालेंगे फिर।
अरे अरे साहिल भाई <laughs> मैं तो अपना लाइव लोकेशन नहीं बताता किसी को अब मैं बताता हूँ, पूछते हैं वो कॉलेज में हो कि हॉस्टल में हो, हम बताते हैं भैया अभी यहाँ नहीं है, अभी हॉस्टल हॉस्टल में भी नहीं है। उल्टा-सीधा बता देता हूँ इधर-उधर करके।
हुँ। <laughs> नहीं तो ऐसे ऐसे काम नहीं करो जिससे आपको सिक्योरिटी इश्यू हो।
अच्छा साहिल भाई
आप आप अलग तरीके से बताने की कोशिश करो या आप जो है ना थोड़ा सिक्योरिटी का ध्यान रखो, इतना जज़्बात में आके अ, करोगे काम तो फिर मसला हो जाएगा।
हाँ, हाँ। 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 अच्छा साहिल भाई वो जो कॉन्सेप्ट था वो जो कॉन्सेप्ट मैंने बताया था कि जो है कि अगर मुस्लिम बीवी है, उसका शौहर मारते-मारते मार डाले तो उसको उफ़ तक ना करे बीवी और क्योंकि अगर पति के हाथ से मर जाएगी वो बीवी तो उसको जन्नत मिलेगा। क्या ये सही है?
नहीं, मैंने कहीं कभी नहीं सुना है भाई ये कि प, पति के हाथ से अगर बीवी मर जाए तो उसको बीवी को जन्नत मिलेगी, ये मैंने कभी नहीं सुना है।
अरे ये मुस्लिम मर्द कहते हैं, मैंने अपने घर में सुना है कि हमने कहा कि ब- बहुत सारे लोगों को बोला कि क्यों मारे आपने, ऐसा नहीं करना चाहिए था, वो कुछ नहीं बोली तो आप आपने उनको मारा। तो कह रहे थे कि तुम्हें तुम अपना काम करो, तुम्हें नहीं पता है। फिर बाद में ये सुना कि जो है अगर म- वो पत्नी खुद बोली मतलब मेरे रिलेटिव हैं, तो आंटी खुद बोली कि नहीं अ, मैं कुछ नहीं कह सकती, अल्लाह ताला नाराज़ हो जाएँगे, वो हमको मारते-मारते मार डालें तब भी हम कुछ नहीं बोल बोलेंगे, हमें जन्नत मिल जाएगी।
नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है। नाराज़गी वाली बात जो है वो ये है कि अगर बीवी अपने शौहर को सेक्स के लिए मना करे, तो अल्लाह नाराज़ हो जाता है, फ़रिश्ते लानत भेजते हैं, अल्लाह अल्लाह जो है वो नाराज़ हो जाता है, तो वो सेक्स के मना करने पर है, ठीक है?
हाँ, हाँ। हुँ।
दूसरी चीज़ मारने की जहाँ तक बात है, हाँ, ये बात आपकी सही है, हज़रत उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह ने कहा है कि कोई इंसान किसी से ये ना पूछे कि उसने अपनी बीवी को क्यों मारा?
हम्म।
वजह ना पूछे क्यों मारा, तो ये बात भी है। लेकिन अगर वो मर गई तो उसको जन्नत मिलेगी, ऐसी कोई चीज़ आपको नहीं मिलेगी। एटलीस्ट मैंने नहीं देखा है या सुना है। एक बहुत सी बात आ जाती है, लोग फैला देते हैं ताकि अपना मर्तबा जो है वो ऊपर कर सके।
ये तो फिर तानाशाही होगी ना। हाँ। और फिर कुछ लोग कहते हैं कि islam में औरतों की इज्जत है, ये किस तरीके की इज्जत है? कोई मार खाता रहे वो प्रश्न भी ना कर पाए क्यों हम मार खा रहे हैं।
तो यही कह रहा हूँ ना मेडिकल स्टूडेंट साहब, फिर आप islam में वो थोड़े बहुत भी क्यों है? <laughs> निकलो।
हाँ, बहुत सारा कंफ्यूजन है।
हम्म और जो मेडिकल स्टूडेंट है तो भाई वो तो वो तो किसी भी तरीके से islam में नहीं रहना चाहिए।
जी जी।
जिस तरीके की बोंगियाँ मारी गई है एम्ब्रोलॉजी को लेके या बाकी चीजों को लेके, तो वो तो बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए।
हाँ। अच्छा क्या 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 साहिल भाई, एम्ब्रियोलॉजी को लेकर islam में क्या मारी गई है?
Quran की एम्ब्रोलॉजी के हिसाब से आदमी बच्चा जो है उसको पहले हड्डियां बनती है, फिर अल्लाह उस पर खाल चढ़ाता है।
ये गलत बात है, ऐसा नहीं हो सकता।
हाँ, ऐसा नहीं होता है, लेकिन Quran में ऐसा है।
देते हैं।
ये तो और साहिल भाई एक एक क्वेश्चन ये था कि ये क्या ये बात सही है कि अगर मतलब जो गैर इस्लामिक कंट्री के अ, ज- गैर इस्लामिक कंट्री में जो मुस्लिम रहते हैं वो डिफेंस में इसलिए ना जाएं क्योंकि हो सकता है कभी ना कभी उनको मुस्लिम गैर अ, मतलब मुस्लिम स्टेट के सैनिकों से लड़ना पड़े।
हम्म हाँ, ये तो हमारे एडम साहब ने बताया ना, हदीस ही बताई है इसके बारे में तो।
क्या ऐसा कुछ islam में लिखा है? इसके बारे में हदीस में है ये चीज?
हदीस Quran Quran की आयत ही बताई थी ना एडम साहब आपने ये तो।
जी जी।
तो फिर वो अ, फिर जो मुस्लिम रहते हैं गैर इस्लामिक कंट्री में तो उनको रहने का कोई हक नहीं है जब उस कंट्री को मानते ही नहीं है, उस कंट्री के सोल्जर्स को अपना नहीं मानते हैं।
सर ये मोमिन कैसे हैं यार साहिल?
<laughs> ये क्वार्टर
कंफ्यूजन में है।
क्वार्टर है। <laughs>
<laughs>
आते ही इन्होंने बता दिया था।
टेस्ट हो चुका है भाई का।
भाई ने आते ही बता दिया था भाई मैं क्वार्टर हूँ।
हाँ, पहले ही मान लिए थे वो।
हुँ।
नहीं अ, पता I am just twenty one year old but <laughs> मैंने बहुत बहुत लोगों को सही कर दिया है <laughs> अभी। कुछ बहुत सारे लोग।
ये क्वार्टर होते हुए भी इनका नशा जो है लोगों को चढ़ जा रहा है, मतलब इनके वहां पे बहुत से लोगों को इन्होंने क्वार्टर बना दिया है। तो क्वार्टर नहीं बनाए, आप खुद भी पूरे तरीके से निकले और बाकी लोगों को भी पूरे तरीके से निकाले।
वो फिर एट लास्ट वो सवाल क्वेश्चन करते हैं कि फिर मैं मानूं किसको, ये तो बता।
अरे तो थोड़ा खुद भी मेहनत कर लेने बोलो, दूसरे बहुत सारी आइडियोलॉजीज है उनको देखने बोलो, या बिना आइडियोलॉजीज के रहने बोलो जैसे हम हैं।
हाँ, हाँ।
है ना? उनसे फिर वही सवाल करो जो अभी मैंने आपसे कहा था कि ज़रूरत क्या है, नुकसान क्या है, फ़ायदा क्या है? चलो सिद्दीकी साहब, आप है ना,
ऐसा रहे कि जान के फँसे।
हाँ।
आप एक काम करो, आप हमारी स्ट्रीम्स देखते रहो, जो थोड़ा बहुत बचा है वो भी निकल जाओगे आप।
हाँ। हाँ, हाँ।
ठीक है प्यारे भाई?
अच्छा अच्छा साहिल भाई मैं आपके साथ कैसे ऐड रह के मैं मैं भी आपकी तरह कुछ कर सकता हूँ थोड़ा बहुत आधे 1 घंटे के लिए?
भाई क्वार्टर क्वार्टर रह के तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो। जब अच्छे तरीके से पूरे निकल जाओगे और पढ़ लिख के निकलोगे islam को स- यानी उसकी अगर आप जो जो चीजें हैं Quran के बारे में नॉलेज, अहादीस के बारे में नॉलेज, बाकी चीजों के बारे में नॉलेज, तो आप अपना एक चैनल ओपन करके अपनी बात लोगों तक पहुंचा सकते हैं।
कहाँ पर? हुँ, हुँ। नहीं, अब इस जन्म में तो पॉसिबल नहीं है कि मैं Quran का डिटेल पढ़ने जाऊँ, क्योंकि इतनी सारी
तो आप अपने करियर में करियर पे ध्यान दीजिए, ये करने की जरूरत नहीं है अभी आपको।
हाँ, आप आप ही लोग को सुन के मैं इतना बहुत कुछ समझ गया हूँ कि क्या है।
हम्म।
जी सर।
ठीक है।
ठीक है साहिल भाई, ठीक है।
चलिए बहुत शुक्रिया।
Thank you.
Thank you.
Thank you sir.